चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं जो हमारी इकोनॉमिक्स की सीरीज चल रही है, इसका पार्ट नंबर सेवन। ओके, देखिए ये वाला लेक्चर है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। इसमें हम लोग बहुत सारी वोकैब कवर करेंगे एक ही लेक्चर में। ओके, जैसे अभी हम लोग देख चुके हैं इन्फ्लेशन के बारे में और इसमें बहुत ही विस्तृत में जानकारी ले चुके हैं। अब इसी की तरह बहुत सारी शब्दावलियाँ होती हैं, इनको एक साथ देखते हैं जिससे आप एक दूसरे में कंपेयर कर पाएंगे और इनको समझना बहुत ज़रूरी है, तभी आप क्वेश्चन की डिमांड समझ पाएंगे और अच्छे से इसको लगा पाएंगे। और साथ में एक बात ध्यान रखिए, अगर मैं आपसे कोई भी क्वेश्चन करता हूँ तो उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, जिससे मुझे आपके पता चलता है कि आप लोग पूरी वीडियो देखते हैं। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहले हम देखते हैं इन्फ्लेशन के बारे में। देखिए इन्फ्लेशन अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया तो आप इन सबको आराम से समझ जाएंगे। अगर आपको इन्फ्लेशन में कुछ थोड़ा सा भी डाउट रह गया तो आप इन्हें अच्छे से नहीं समझ पाएंगे। तो देखिए इसीलिए इन्फ्लेशन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए हम लोगों ने इन्फ्लेशन के बारे में बात की थी कि इन्फ्लेशन क्या है। तो जब वस्तुओं, मैंने आपको बताया था गुड्स एवं सर्विसेज, यानी कि वस्तुओं और सेवाओं का जो मूल्य होता है, यानी कि जो प्राइस होता है, ये लगातार बढ़ता रहे तो इसी अवस्था को हमने क्या बोला था, इन्फ्लेशन। इसको हिंदी में बोलते हैं मुद्रास्फीति। तो इन्फ्लेशन क्या है, जब वस्तुओं और सेवाओं के मूल्यों में लगातार वृद्धि होती रहती है तो इस अवस्था को इन्फ्लेशन या फिर मुद्रास्फीति कहते हैं। देखिए आप लोग एक रूम के अंदर बैठिए और वहां पर जब मैं आपसे बोलता हूँ इन्फ्लेशन क्या है तो आप बोलने की कोशिश कीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है आपको रिवीजन करने में, साथ में आपको ये चीज़ें याद रहेंगी। देखिए ऐसा मत सोचिए अगर कोई सुन लेगा तो क्या कहेगा कि अकेले मैं बड़बड़ा रहा हूँ, तो ऐसा मत सोचिए। आप, आपको पढ़ना है और अच्छे से इसको रिवाइज करना है, याद करना है, समझना है, अंडर, अंडरस्टैंड करना है, तो आपको ऐसा करना पड़ेगा। ओके, तो इसीलिए ऐसे टहलते हुए मेरी वीडियो मत देखिए, एक रूम में बैठ के देखिए। अब हम लोग बात करते हैं डीफ्लेशन की। ओके, अब देखिए डीफ्लेशन और डिसइन्फ्लेशन, ये देखिए वर्ड है बहुत ज़्यादा सिमिलर लगते हैं, इसीलिए आप लोग गलत कर देते हैं। इसीलिए मैं बोलता हूँ एकदम कॉन्सेंट्रेट होकर मेरी वीडियो देखिए कि डीफ्लेशन और डिसइन्फ्लेशन में बहुत ही छोटा सा अंतर है, आप इसे देखेंगे तो गलत कर देंगे, इसीलिए इसको ध्यान से पढ़िए। देखिए इसको हिंदी में अपस्फीति बोलते हैं और इसको अपस्फीति बोलते हैं। देखिए यहाँ पर बा है और यहाँ पर पा है, इतना ही अंतर है, इसीलिए आप लोग गलत कर देंगे। तो आप इसको ध्यान से देखिए। तो डी इन्फ्लेशन किसे कहेंगे? डी इन्फ्लेशन एक ऐसी अवस्था है जो इन्फ्लेशन होता है इसकी अपोजिट होती है, इसकी विपरीत होती है, यानी कि जो इन्फ्लेशन है इसका आप विपरीत कर देंगे या फिर उल्टा कर देंगे तो यही क्या बन जाएगा, डीफ्लेशन बन जाएगा। ओके, अब विपरीत का मतलब क्या, जैसे हम लोगों ने देखा था वस्तुओं और सेवाओं के मूल्यों में वृद्धि हो रही थी, तब हम इसे क्या बोल रहे थे, इन्फ्लेशन बोल रहे थे। तो इसका उल्टा क्या करेंगे, इनके प्राइस में लगातार कमी आएगी तो हम इसे क्या बोल देंगे, डीफ्लेशन बोल देंगे। ओके, तो आप लोग समझ गए ना कितना इजी है। इसमें क्या होता है, जैसे इन्फ्लेशन में प्राइस बढ़ रहा था लगातार, तो डीफ्लेशन में क्या होगा, इसमें प्राइस लगातार नीचे गिरेगा यानी कि कम होगा, तो इस अवस्था को, इस प्रक्रिया को क्या बोल देंगे, डिफ्लेशन बोल देंगे। तो कितने इजी तरीके से आपको समझ में आ गया, हम लोग देखते हैं। तो आखिर ये प्राइस नीचे क्यों आ रहे हैं? आपके मन में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है ना कि ये प्राइस नीचे क्यों आ रहे हैं। जैसे कि इन्फ्लेशन में प्राइस ऊपर जा रहे थे तो उसमें भी हमने देखा था कि इसके प्राइस क्यों ऊपर जा रहे थे, तो इसमें भी तो कुछ चीजें होंगी ना जिस कारण इन वस्तुओं और सेवाओं के प्राइस नीचे आ रहे हैं। ऐसा क्यों हो सकता है? ऐसा इसलिए हो सकता है, हो सकता है अर्थव्यवस्था में तरलता कम हो जाए। जैसे तरलता का मतलब मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, लिक्विडिटी यानी कि जो पैसा है। अब देखिए इसको अच्छे से एक बार और समझ लीजिए। जैसे कि एक हजार रुपये है, वो आपकी जेब में पड़ा हुआ है। देखिए अर्थव्यवस्था में ये है, यानी कि एक हजार रुपये आपकी जेब में पड़ा हुआ है, लेकिन आप इसे खर्च नहीं कर रहे हैं। इसे क्या नहीं कर रहे हैं, खर्च नहीं कर रहे हैं, तो इसको तरलता नहीं बोलेंगे। बल्कि आप इस एक हजार रुपये को जाकर के बाजार में, मार्केट में जाकर के खर्च कर दे। खर्च करेंगे तो ये एक हजार रुपये कहाँ जाएगा, दुकानदार के पास जाएगा। ओके, इस दुकानदार के पास जाएगा और ये दुकानदार के पास फिर चीज़ों की कमी पड़ेगी, फिर ये जाएगा मार्केट में जाएगा, जो बड़ी मार्केट होगी वहाँ जाएगा, वहाँ से जाकर के एक, एक हजार रुपये खर्च कर देगा, उसकी वस्तुएँ खरीद लेगा। अब फिर जो मार्केट की जो मंडी होगी इसके पास भी तो चीज़ों की कमी पड़ेगी, तो इस एक हज़ार रुपये को क्या करेगा ये, ये और लोगों को दे देगा। जैसे कि यहाँ पर जो मजदूर होंगे उनको दे देगा, फैक्ट्रियों से सामान मंगा लेगा। तो क्या हुआ, ये एक हज़ार रुपये ही था लेकिन ये हर किसी के पास गया और इससे क्या हुआ, चीज़ों का आदान प्रदान हुआ। तो इसी को कहते हैं लिक्विडिटी। इसीलिए कहते हैं कि जो आपके पास पैसे हैं उन्हें खर्च करिए, तभी अर्थव्यवस्था में एक तरलता बनी रहेगी, यानी कि गतिशीलता बनी रहेगी। अब वैसे क्या होता है, ये आप एक हज़ार रुपये एक साल तक रखे रहते हैं तो इनसे क्या होता है, ये वस्तुएं कभी इधर उधर जाती नहीं ना, तो इससे क्या होता, अर्थव्यवस्था स्थिर हो जाती। जो अर्थव्यवस्था है वो स्थिर हो जाती, मतलब उसमें गतिशीलता नहीं आती। तो इससे क्या होगा, हमारे देश की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है, जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो कम हो जाती। ओके, तो इसीलिए पैसों को खर्च करिए, लेकिन अच्छी जगह खर्च करिए, ऐसे वैसे मत बढ़ाइए। ओके, तो तरलता का मतलब आप समझ गए कि जब पैसे होते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह जितनी गति से जाते हैं तो उसी को तरलता कहते हैं, लिक्विडिटी इसको इंग्लिश में बोलते हैं। और अगर हम रोजगार की बात करें, देखिए डिफ्लेशन कब आएगा, या तो तरलता कम हो जाए तब भी क्या हो सकता है, वस्तुओं और जो सेवाएं हैं उनकी प्राइस में कमी आ सकती है। रोजगार कम हो जाए, हमारे देश में लोगों के पास रोजगार ही ना बचे तो क्या होगा, उनके पास पैसे नहीं होंगे। जब पैसे नहीं होंगे तो वो क्या करेंगे, वस्तुओं की मांग कम कर देंगे, जिससे क्या हो जाएगा, प्राइस नीचे आ जाएगा। ओके, और प्राइस नीचे आएगा तो हम अवस्था क्या कहते हैं, डिफ्लेशन कहते हैं। इसी तरह लोगों की आय कम हो जाए, मानते हैं कि पहले पर पर्सन था वो पाँच सौ रुपये कमा रहा था, अब वो सौ रुपये ही पर डे कमा रहा है, तो क्या होगा, इससे भी तो मांग कम हो जाएगी ना। तो जब मांग कम होगी तो प्राइस नीचे आएंगे, प्राइस नीचे आएंगे तो हम उस अवस्था को क्या कहेंगे, डिफ्लेशन कहेंगे। इसी तरह जो ब्याज दर है ये बढ़ जाए, ब्याज दर बढ़ जाए तो लोग क्या कहेंगे, लोग ऋण कम लेंगे बैंक से जाकर के। जब ऋण कम लेंगे तो लोगों के पास पैसा कम होगा, जब पैसा कम होगा तो मार्केट में जाकर के वो चीज़ें नहीं खरीदेंगे, इससे क्या होगा, फिर से प्राइस नीचे आएंगे। ओके, इसी तरह सार्वजनिक व्यय, गवर्नमेंट है वो सार्वजनिक व्यय कम कर देगी, इससे क्या होगा, लोगों के पास पैसा कम पहुंचेगा ना। जब लोगों के पास पैसा नहीं पहुंचेगा तो मार्केट से जाकर के मांग क्यों, मांग क्यों करेंगे, क्योंकि उनके पास पैसा ही नहीं, वो घर पे बैठेंगे आराम से। इसी तरह अधिशेष जो सरप्लस होता है, लोगों के पास सरप्लस कम बचेगा तो क्या करेंगे, वो अपने खर्चे कम करेंगे। ओके, चीज़ों को कम खरीदेंगे, इससे क्या होगा, फिर से प्राइस कम आएंगे। इसी तरह अर्थव्यवस्था चरम पे चली जाए, इसका क्या तात्पर्य है, देखिए दो चीज़ें इसमें नई ऐड हो गई हैं, इनको भी मैं अच्छे से बता देता हूँ। अर्थव्यवस्था चरम पर चली जाए तब भी प्राइस नीचे आ जाते हैं। कैसे, मानते हैं यहाँ पर सौ कार हैं, पहले मैं सब क्लियर कर देता हूँ फिर आपको अच्छे से समझाता हूँ। मानते हैं कि सौ, सौ लोग हैं, ओके, सौ पीपल हैं, और इनके पास, सभी लोगों के पास, क्योंकि अब क्या होगी, अर्थव्यवस्था चरम पर पहुंच गई है। चरम का तात्पर्य है कि सौ लोग हैं, इनके पास सभी चीजें आ गई। जैसे सौ लोग हैं, इनके पास सौ कारें आ गई, इनके सौ लोग हैं, इनके पास सौ टीवी आ गई, सौ फ्रिज आ गए। ओके, तो सारी इनकी सुविधाएं की चीजें इनके पास हो गई हैं, सौ घर हो गए, सब कुछ सौ सौ हो गया है। अब क्या होगा, अब क्या ये सौ लोग हैं, अब ये कारों की मांग करेंगे, क्योंकि इनके पास ऑलरेडी कार है, ये और कार लेके क्या करेंगे, इनके पास ऑलरेडी एक टीवी है तो ये और टीवी लेके क्या करेंगे। अब मानते हैं इन सौ में से हो सकता है सिर्फ दस लोग ऐसे होंगे जो चाहेंगे हम अपनी कार बदल दें, अपनी टीवी बदल दें। क्या सौ के सौ लोग ऐसे थोड़ी ना होंगे जो कहेंगे हम हर साल एक नई कार खरीदेंगे, हर साल हम एक नई टीवी खरीदेंगे, हर साल एक फ्रिज खरीदेंगे, ऐसा नहीं हो सकता ना। तो इसीलिए क्या होता है, जब अर्थव्यवस्था चरम पर पहुंच जाती है तो वहां पर मांग ऑटोमेटिकली कम हो जाती है। ये बात आपको ध्यान रखना है। जैसे कि विकसित देश है, उनके पास सारी सुख सुविधाएं हैं, सारे जो उपकरण हैं उन्होंने खरीद लिए हैं, तो वो दोबारा क्यों खरीदेंगे। इसीलिए जो जैसे कि यूएसए हो गया, जापान हो गया, यहाँ पर मांग ऑटोमेटिकली कम हो जाती है। जब यहाँ पर ऑटोमेटिकली मांग कम हो जाती है तो ये अन्य देशों में मार्केट अपनी खोजने लगते हैं। इसीलिए जो विकसित देश है वो विकासशील देशों और अल्प विकसित देशों की ओर जाते हैं, क्योंकि वहां पर मार्केट है, जो मार्केट है उसकी संभावनाएं बहुत अधिक हैं, क्योंकि अब उनके यहाँ तो मांग बची नहीं है, इसीलिए वो सोच रहे हैं हमारा जो प्रोडक्ट है वो इन देशों में जा करके बिके। ओके, जिससे क्या हो, हमारे देश की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो बरकरार रहे, यानी कि बनी रहे। ओके, और दूसरा क्या हो सकता है, जो जनसंख्या है, जनसंख्या में तीव्र गति से वृद्धि हो जाए तब भी मांग नीचे आ जाएगी। ऐसा क्यों होगा, जब जनसंख्या में तीव्र गति से वृद्धि होगी तो प्रति व्यक्ति आय में कमी आती है। इस बात को आपको ध्यान रखना है, जो प्रति व्यक्ति आय होती है उसमें कमी आती है। अब इसका मैं एग्जांपल आपको समझाऊं, जैसे कि पहले किसी फैमिली में दो लोग थे, ओके, और इस फैमिली की इनकम, दो पीपल थे और इस फैमिली में इनकम है वो मानते हैं पाँच सौ रुपये है।
ओके, पाँच सौ रुपये। अब देखिए पर पर्सन कितना हुआ, ढाई सौ रुपये, यानी कि एक इंसान को कितने रुपए मिल रहे हैं, ढाई सौ रुपये, और दूसरा इंसान है इसको भी ढाई सौ रुपये, यानी कि इस पाँच सौ को हमने इन दो में बांट दिया तो क्या हुआ, अब दो सौ रुपये, ढाई सौ, ढाई सौ रुपये है तो ये अच्छे से अपने ऊपर खर्च कर पाएंगे, लेकिन इनकी संख्या बढ़ गई। अब दो से ये लोग कितने हो गए यहाँ पर, पाँच हो गए मानते हैं। ओके, अब पाँच लोग हो गए, लेकिन अभी भी इनकम कितनी है, पाँच सौ रुपये ही है। ओके, अब क्या होगा, इन पाँच लोगों में पाँच सौ रुपये बटेंगे ना, तो सब पर कितने पड़ेंगे, सौ सौ रुपये पड़ेंगे ना, सौ सौ रुपये पड़ेंगे, इसी तरह सौ सौ पड़ेंगे। तो सौ रुपये, अब देखिए एक व्यक्ति जब ढाई सौ रुपये खर्च कर रहा था, अब एक व्यक्ति सौ रुपये खर्च कर रहा है, तो क्या होगा, ये अपनी आधारभूत जो सुविधाएं हैं जैसे कि खाना, खाना और कपड़ा हो गया, इन्हीं पर ही खर्च कर पाएगा, अन्य चीज़ों पर खर्च नहीं कर पाएगा। इससे क्या होगा, वस्तुएं जो लग्जरी गुड्स हैं और बहुत सारी गुड्स ऐसी होती है जिन पर ये खर्च नहीं करेंगे, जो अनावश्यक वस्तुएं हैं उन पर खर्च ना करके केवल अपनी ज़रूरत की चीज़ें खरीदेंगे। इससे क्या होगी, मांग कम होगी। ओके, तो आप समझ गए कि मांग कम क्यों होती है, कि जनसंख्या में वृद्धि हो जाए। अब देखिए क्लियर करके एक बार क्लियर कर दूं, क्योंकि ये जो है ये आपका बेसिक है और इस सब में यूज होगा। इधर के जितने सारे बुक ऐप दिख रहे हैं इन सब में यूज होगा, इसीलिए मैं इसको दोबारा समझाता हूँ। जैसे मांग इसमें कम क्यों होगी, मांग कम क्यों होगी, मांग कम होने का कारण हो सकता है अर्थव्यवस्था में तरलता कम हो जाए, तरलता कम होगी तो पैसे एक जगह से दूसरी जगह नहीं जाएंगे, रोजगार कम हो जाए, रोजगार कम हो गया, लोगों के पास पैसा कम होगा तो पैसा कम होगा, इसलिए वो मांग कम करेंगे। इसी तरह आय कम हो जाए लोगों की, जब आय कम होगी तो लोगों के पास सरप्लस कम बचेगा, तो इसलिए वो क्या करेंगे, कम मांग करेंगे मार्केट में जाकर के। जो बैंक है वो बैंक दर को बढ़ा दे, जब वो बैंक दर को बढ़ा, ब्याज दर को बढ़ा देगी तो लोग क्या होंगे, महंगे ब्याज दर के कारण वो लोग लोन नहीं लेंगे जा करके, तो लोन नहीं लेंगे तो लोगों के पास पैसा नहीं आएगा, पैसा नहीं आएगा तो मार्केट में जा करके वो उसको खर्च नहीं करेंगे, तो इससे क्या होगी, फिर से मांग कम होगी। सार्वजनिक व्यय है वो भी गवर्नमेंट क्या कर दे, कम कर दे, तो इससे लोगों के पास पैसा नहीं पहुंचेगा, ना ही मार्केट में पहुंचेगा, इससे मांग फिर से कम आएगी। लोगों के पास सरप्लस यानी कि अधिशेष कम बचे, तो लोगों के पास अधिशेष कम बचेगा तो लोग खर्च कम करेंगे, जैसे जो लग्जरी गुड्स होती है उन पर खर्च कम करेंगे, केवल आवश्यक वस्तुएं हैं उन्हीं पर खर्च करेंगे। अर्थव्यवस्था चरम पर पहुंच जाए, अभी मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया, अर्थव्यवस्था जब चरम पर पहुंच जाती है तो क्या होती है, चीज़ों की मांग अपने आप कम हो जाती है, क्योंकि सभी के पास सभी चीज़ें आ जाती हैं। इसी तरह जो हमारी पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो भी क्या होती है, प्रति व्यक्ति आय में कमी आती है, प्रति व्यक्ति आय में कमी आती है तो लोग केवल आवश्यक वस्तुएं होती है उन पर खर्च करते हैं और चीज़ों पर खर्च नहीं करते। तो इन सभी के कारण क्या हो सकती है, मांग कम हो सकती है। जब मांग कम होगी तो अपने आप जो गुड्स एवं सर्विसेज होती हैं इनकी जो प्राइस होता है वो कम हो जाता है। जब लगातार प्राइस में कमी आती है तो इसी को क्या बोलते हैं, डिफ्लेशन बोलते हैं। ओके, और इसको हिंदी में बोलते हैं डिफ्लेशन को मुद्रा संकुचन, क्योंकि इसमें मुद्रा की क्रय क्षमता में क्या हो रहा है, मुद्रा की जो क्रय क्षमता है इसमें वृद्धि होगी। ओके, और जो इन्फ्लेशन था इसमें क्रय क्षमता में क्या आती थी, कमी आती थी। तो जो इन्फ्लेशन में हो रहा था उसका उल्टा किसमें होगा, इसमें। तो आप लोग अगर इन्फ्लेशन जो हमारी पहली वीडियो थी, जो लेक्चर नंबर फोर था, अगर वो आपने अच्छे से देखा होगा, उसका सब उल्टा कर दीजिए तो वो क्या हो जाएगा, डिफ्लेशन हो जाएगा। अब हम लोग देखते हैं डिसफ्लेशन। ओके, डिसइन्फ्लेशन क्या है, अपस्फीति क्या है। ये देखिए, ये ये क्या है, ये इन्फ्लेशन ही है। ये क्या है, ये इन्फ्लेशन ही है, लेकिन इसमें क्या होता है, इन्फ्लेशन की जो दर होती है, रेट होती है, दर में कमी आती है, रेट में कमी आती है। ओके, इस बात को आपको ध्यान रखना है। कैसे, अब मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ कि ये क्या है। अगर आपसे पूछे डिसइन्फ्लेशन क्या है, तो आपको कहना है एक इन्फ्लेशन जो मुद्रास्फीति की ही अवस्था है, आपको बोलना है यह एक मुद्रास्फीति की ही अवस्था है, लेकिन एक ऐसी अवस्था है जिसमें दर में कमी आती है। ओके, जो इन्फ्लेशन की दर है इसमें कमी आती है लगातार, तब इसी को क्या कहते हैं, डिसइन्फ्लेशन कहते हैं। जैसे कि 2017 का मैं उदाहरण लूँ, 2017 में इन्फ्लेशन रेट था वो 10% था। 2018 में इन्फ्लेशन रेट है वो है 9% है। 2019 में इन्फ्लेशन का रेट है वो 8% है। ध्यान से देखिए, अभी मैं आपको समझाऊंगा अच्छे से। 2020 में इन्फ्लेशन का रेट है वो 7% है। अब देखिए इसका क्या मतलब हुआ, देखिए महंगाई तो बढ़ रही है, पहले जो चीज़ यहाँ पर 100 रुपए की होगी तो वो बढ़ के कितने की हो गई होगी, वो 110 रुपए की हो गई होगी। अब यहाँ पर जो जो चीज़ 100 रुपए की होगी वो कितने रुपए की हो गई होगी, 109 रुपए की जो 100 रुपए की चीज़ होगी वो 109 की हो गई होगी। तो इसका क्या मतलब है, प्राइस तो वस्तुओं के बढ़ रहे हैं, लेकिन आप यहाँ पर देखिए इस दर में कमी आ रही है। पहले इन्फ्लेशन का रेट 10 की गति से बढ़ रहा था, फिर 9 की गति से बढ़ रहा है, फिर 8 की गति से बढ़ रहा है, फिर 7 की। देखिए इन्फ्लेशन का रेट कम हो रहा है, लेकिन इन्फ्लेशन यहाँ पर गया नहीं। ऐसा नहीं है कि वस्तुएं सस्ती हो रही हैं, बल्कि देखिए इन्फ्लेशन है, 2017 में भी इन्फ्लेशन है और 2020 में भी इन्फ्लेशन है, लेकिन यहाँ पर अब सिर्फ कितनी दर से हो रही है, 7 की दर से हो रहा है। केवल दर में कमी आई है, यहाँ पर जो रेट है इसमें कमी आई, ना कि इन्फ्लेशन। तो आप लोग समझ गए कि डिसइन्फ्लेशन क्या है, इसमें सिर्फ जो दर होती है, जो रेट होता है, इन्फ्लेशन का जो रेट होता है उसमें कमी आती है। ओके, और डिसइन्फ्लेशन क्या था, इसमें रेट में कमी नहीं आती है, बल्कि डायरेक्ट जो वस्तुएं हैं उनके प्राइस में कमी आ रही है। ओके, और यहाँ पर क्या है, रेट में कमी आ रही है। तो आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। जैसे अगर मैं आपको और ज़्यादा क्लियर कर दूं, जैसे कि जो डिस डिफ्लेशन है, इसमें जो 100 रुपए की वस्तु होगी इसमें जो सौ रुपए की वस्तु होगी, ओके, 2019 में ले लेते हैं, इसमें जो सौ रुपए की वस्तु होगी और इसमें भी 2019 में जो सौ रुपए की वस्तु होगी, अब क्या होगा, इसमें क्या होगा, माइनस में रुपए चले जाएंगे। जो सौ रुपए की वस्तु होगी वो दस परसेंट की कमी आ जाएगी, तो वो कितने की मिलेगी, नब्बे रुपए की मिलेगी। ओके, 2020 में मान लेते हैं। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, इसमें ऐसा नहीं है कि प्राइस घट जाएंगे, जो वस्तुएं वो सौ रुपए की है वो ऐसा नहीं है सौ रुपए से कम की मिलेगी, बल्कि थोड़ी ज़्यादा ही मिलेगी। जैसे 2020 में अगर हम मानते हैं तो इसमें कितने की मिलेगी, एक सौ सात रुपये की मिलेगी। ओके, तो प्राइस तो बढ़ा है और इसमें क्या हुआ, प्राइस कम हो गया है। ओके, तो इसी को कहते हैं डिसइन्फ्लेशन। जैसे मैंने अभी बताया था आपको एग्जाम्पल के रूप में, तो वो आपने अच्छे से देखा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि इसमें जो रेट है, रेट में कमी आती है ना कि मूल्यों में, और इसमें क्या है, इसमें मूल्य कम हो रहे हैं। ओके, अब हम देखते हैं रिफ्लेशन किसे कहते हैं। ओके, देखिए रिफ्लेशन, इसके शब्द में ही सब कुछ छुपा हुआ है। री का मतलब है पुनः और फ्लेशन का मतलब है मुद्रास्फीति, यानी कि दोबारा से मुद्रास्फीति की अवस्था उत्पन्न होना ही रिफ्लेशन कहलाता है। जैसे क्या हो कि पहले डिफ्लेशन की अवस्था आ जाए। ओके, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दूं ग्राफ के रूप में। ओके, ये टाइम है इधर और इधर है इन्फ्लेशन रेट, ये इन्फ्लेशन रेट ऐसे ऊपर जा रहे हैं तो इन्फ्लेशन रेट, और इधर जा रहे हैं तो टाइम बढ़ रहा है। देखिए पहले क्या हो रहा था, पहले डिफ्लेशन की अवस्था आ रही थी, मतलब प्राइस लगातार नीचे जा रहे थे वस्तुओं के। लेकिन क्या हुआ, एक समय के बाद पुनः जो गुड्स एवं सर्विसेज हैं, मतलब गुड्स एवं सर्विसेज हैं, इनका प्राइस फिर से बढ़ने लगे, फिर से इनका प्राइस क्या होने लगा, बढ़ने लगा। तो इसी अवस्था को क्या कहते हैं, रिफ्लेशन कहते हैं। पुनः इस जो पुनः मुद्रास्फीति की अवस्था उत्पन्न होना ही रिफ्लेशन कहना कहलाता है। जैसे आपने सुना होगा पुनर्जागरण, मतलब एक ऐसा अंधकार युग आ जाता है तो दोबारा से हमें किसकी आवश्यकता पड़ती है, उजाले की। ओके, तो पुनः जागरण हमें करना पड़ता है। तो इसी तरह यहाँ पर क्या हो रहा है, जब लगातार वस्तुएं एवं सेवाएं होती है इनका प्राइस कम होता है, लेकिन एक अवस्था के बाद फिर से उनका प्राइस ऊपर जाने लगे, तो इस अवस्था को हम कहते हैं रिफ्लेशन। अब आपके दिमाग में आ सकता है कि आखिर ये प्राइस है क्या अपने आप ऊपर जाने लगेगा? नहीं, इसके लिए क्या करती है गवर्नमेंट या आरबीआई होती है, एक तरह से गवर्नमेंट का ही एग्जांपल ले लीजिए। गवर्नमेंट क्या करती है, ऐसा देखती है कि ऐसी अवस्था आ रही है जब मुद्रा संकुचन की अवस्था आ रही है, तो वो क्या करती है, तो वो करती है कि अपने इधर से जो सार्वजनिक व्यय होता है, यहाँ पर देखिए सार्वजनिक व्यय को बहुत ज्यादा बढ़ा देती है। ऐसी कंडीशन अमेरिका में भी आई थी। जब अमेरिका में ऐसी कंडीशन आई थी तो उन लोगों ने क्या किया था, देखिए अमेरिका में पहले से ही आधारभूत संरचनाएं थी वो बहुत ज़्यादा आ गई थी, लेकिन जब वहाँ पर बहुत बड़ी मात्रा में आप लोग देखेंगे कि मंदी का दौर चला तो मंदी के दौर में उन्होंने क्या किया था, दोबारा से रोड बनाए थे, दोबारा से उन्होंने कंस्ट्रक्शन का काम शुरू किया था। यानी कि एक तरह से उन्होंने क्या किया, सार्वजनिक व्यय को बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया। सार्वजनिक व्यय को बढ़ाएंगे तो लोगों के पास क्या आएगा, रुपए आएगा। ये, ये रुपए आएगा, लोगों के पास रुपए बढ़ेगा तो वो जाकर के मार्केट में मांग करेंगे। जब दोबारा से मांग उत्पन्न हो जाएगी तो फिर से जो गुड्स एवं सर्विसेज हैं इनका प्राइस फिर से ऊपर जाने लगेगा। और जब प्राइस ऊपर जाता है तो इस अवस्था को हम क्या नाम देते हैं, इन्फ्लेशन। तो आप लोगों की सम-, समझ में आ गया। तो फिर से इन्फ्लेशन की अवस्था आ गई। तो दोबारा से इन्फ्लेशन जब उत्पन्न होता है तो इसीलिए इसको रीफ्लेशन कहते हैं कि दोबारा मुद्रास्फीति की अवस्था उत्पन्न हो गई। तो आप लोगों ने समझ लिया रीफ्लेशन क्या होता है, आप इसे अच्छे से बता सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं स्टैगफ्लेशन। स्टैगफ्लेशन किसे कहते हैं? देखिए स्टैगफ्लेशन है, ये दो शब्दों से मिलकर बना है, स्टैग प्लस फ्लेशन। मैंने शायद स्लाइड में डाला हूँ। देखिए, देखिए जो स्टैगफ्लेशन है ये दो शब्दों से मिला है, एक स्टैग और दूसरा फ्लेशन। जिस तरह ये री प्लस फ्लेशन से बना था, री का मतलब था पुनः और फ्लेशन का मतलब था इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन। इसी तरह ये भी दो शब्दों से मिलकर बना है, एक स्टैग प्लस फ्लेशन। देखिए स्टैग जो शब्द है उसका मतलब होता है स्टैगनेंट, ओके, और जो फ्लेशन है इसका तात्पर्य होता है इन्फ्लेशन, ओके। अब इसका मतलब होता है कि जो economy है वो रुकी हुई economy, मतलब इसका मतलब होता है रुकी हुई अर्थव्यवस्था, ओके, रुकी हुई या थमी हुई, क्या हो गया है, थमी हुई अर्थव्यवस्था, ओके, इसका तात्पर्य होता है थमी हुई अर्थव्यवस्था। और इन्फ्लेशन का मतलब होता है मुद्रास्फीति, हम लोग देख चुके हैं मुद्रा स्फीति, ओके। आप लोग अब देखिए इन दोनों को जब जोड़ेंगे तो इसका मतलब निकल के आता है कि अर्थव्यवस्था रुकी हुई है फिर भी मुद्रास्फीति उत्पन्न हो रही है। इस मुद्रास्फीति का मतलब क्या है, जब गुड्स एवं सर्विसेज होती हैं इनका प्राइस लगातार बढ़ता रहे तो इसी को मुद्रास्फीति कहेंगे। और इसका मतलब क्या है, थमी हुई अर्थव्यवस्था का मतलब है कि इकोनॉमिक ग्रोथ, जो इकोनॉमिक, जो इकोनॉमिक ग्रोथ है ये दर्ज ना हो, ओके, इकोनॉमिक ग्रोथ दर्ज नहीं होगी तो इसका क्या मतलब हो जाएगा, इकोनॉमिक ग्रोथ जहां पर दर्ज नहीं होगी तो देश की आय बढ़ेगी, यानी कि आय बढ़ेगी नहीं, ओके। रोजगार का सृजन होगा क्या, रोजगार का सृजन नहीं होगा। ओके, तो ऐसी अवस्था आएगी। लेकिन यहाँ पर प्राइस, फिर आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि आखिर ये प्राइस क्यों बढ़ रहा है? जब लोगों के पास रोजगार नहीं है तो उनके पास पैसे भी नहीं होंगे, जब पैसे नहीं होंगे तो वो मांग नहीं करेंगे, तो आखिर ये प्राइस बढ़ा क्यों? लोगों के पास आय नहीं है, जब आय नहीं है तो लोग, लोग फिर से मांग नहीं करेंगे, मांग नहीं करेंगे तो ये प्राइस क्यों बढ़ा? आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन आ सकता है ना। फिर ये इन्फ्लेशन क्यों उत्पन्न हो रहा है, यानी कि जो गुड्स एवं सर्विसेज हैं इनके प्राइस में वृद्धि क्यों हो रही है? तो आप देखिए इसके जो प्राइस में वृद्धि होती है ये दो तरह से हो सकती है। एक, लागत बढ़ने के कारण, या तो हो सकता है जो प्रोडक्शन हो रहा है उसमें लागत बढ़ जाए, और दूसरा कारण क्या हो सकता है, संरचनात्मक, संरचनात्मक कारण भी हो सकता है, मतलब आधारभूत संरचनाओं का अभाव होना ही कारण हो सकता है। जैसे कि हम लोगों ने देखा था इन्फ्लेशन के बारे में कि इन्फ्लेशन तीन तरह का होता है, कारण के आधार पर, मांग जनित, लागत जनित और संरचनात्मक। आपने वो पार्ट अगर अच्छे से देखा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा मैं किसकी बात कर रहा हूँ। उसको दोबारा से दोहराऊंगा तो काफी टाइम लग जाएगा, इसीलिए आप वन बाई वन सारी वीडियो देखेंगे तो आपकी कनेक्टिविटी बन जाएगी। ओके, अब देखिए लागत बढ़ने के कारण भी तो प्राइस बढ़ सकता है, जरूरी थोड़ी ना सिर्फ मांग बढ़े तभी प्राइस बढ़े, हो सकता है लागत बढ़ जाए तब भी प्राइस बढ़ जाएगा। इसका क्या मतलब है, जैसे अब मैंने उसमें एग्जांपल दिया था कच्चे तेल का, अगर कच्चे तेल का प्राइस बढ़ जाता है तो कच्चे तेल का हम उपयोग कहाँ करते हैं, उसी से तो हम डीजल बनाते हैं, और डीजल का उपयोग हम कहाँ करते हैं, कारखानों में करते हैं। कारखानों में हम उसका यूज करते हैं और हम किसी भी प्रोडक्ट का उत्पादन करते हैं और उसी प्रोडक्ट का क्या करते हैं हम लोग खरीदते हैं। ओके, तो क्या हुआ, एक तरह से उसमें लागत बढ़ जाएगी और प्रोडक्ट में एटलीस्ट हम लोग क्या करेंगे, पैसे ऐड कर देंगे। लेकिन क्या होता है इसमें, ये जो स्टैगफ्लेशन है ये आपको अधिकांश कहाँ देखने को मिलेगी, जो विकसित देश होते हैं। कहाँ, जो विकसित देश होते हैं, जो डेवलप्ड कंट्री होती है, वहां पर आपको इस अवस्था को ज्यादा देखने को मिलेगा सामान्यतः। क्यों, वहां पर लागत ऑटोमेटिकली इसलिए बढ़ने लगती है कि पहले जो मानते हैं कि पहले कोई भी वहां पर आ जाता था सौ रुपए पे काम करने के लिए, लेकिन बाद में क्या होता है, जैसे जैसे देश वो विकसित होने लगता है, विकसित होने लगेगा तो लोग क्या करेंगे, उसमें जाकर के मांग नहीं करेंगे, बल्कि अब क्या करेंगे, ज्यादा रुपए पे काम करने आएंगे। वो कहेंगे हमें भाई एक हजार रुपए दो तभी हम काम करने आएंगे, वरना काम करने नहीं आएंगे। तो इससे क्या हुआ, लागत बढ़ गई ना। अब देखिए, अब विकसित देशों में ऐसा क्यों होता है, विकसित देशों में इसलिए ऐसा होता है, एक तो वहां पर जितने लोग हैं उनके पास सारी चीजें हैं तो वो मांग नहीं करेंगे, मांग नहीं करेंगे, मांग नहीं करेंगे क्यों, क्योंकि उनके पास तो सारी चीजें हैं ऑलरेडी। अगर हम कार का एग्जांपल ले लें, सभी के पास कार है। अगर हम टीवी का एग्जांपल ले लें, सभी के पास टीवी है। अगर हम हाउस का एग्जांपल ले लें तो सभी के पास हाउस है। अगर हम एग्जांपल और सारी सुख सुविधाओं का ले लें, जैसे कि एसी हो गया और चीज़ें हो गई, तो ऑलरेडी सभी के पास सारी सुविधाएं हैं, तो वो लोग क्यों खरीदेंगे। और दूसरी तरफ क्या होता है, वहां पर लागत इसलिए बढ़ जाती है कि पहले जो लोग थे वो सौ रुपये पर जा कर के काम कर ले रहे थे, लेकिन बाद में क्या हुआ, वो लोग डिमांड ज़्यादा करेंगे ज़्यादा पैसे की। जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, अगर हम इंडिया की बात लें, अगर हम इंडिया लें और दूसरी जगह यूएसए लें, अगर आपको इंडिया में एक गार्डन साफ कराना है और उतना बड़ा गार्डन आपको यूएसए में साफ कराना है, तो यहाँ पर आपको दो सौ रुपये में कोई व्यक्ति मिल जाएगा और कहेगा हम इस गार्डन को साफ कर देंगे। लेकिन यूएसए में ऐसा नहीं होगा, वो कहेगा हमें पचास डॉलर चाहिए तभी हम इस गार्डन को साफ करेंगे, बल्कि वो इससे भी ज़्यादा की डिमांड करेंगे, वो कहेंगे सौ डॉलर भी हमें चाहिए। ओके, अब आपको देखिए यहाँ पर दो सौ रुपये हमको खर्च करने पड़ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर अमाउंट हमें ज़्यादा खर्च करना पड़ रहा है। अगर हम पचास डॉलर को अगर रुपए में कन्वर्ट करें तो कितना हो जाएगा, अगर सत्तर रुपये का एक डॉलर माने, अगर हम सत्तर रुपये का सत्तर रुपये का एक डॉलर माने तो कितना होगा, लगभग में ये हो जाएगा साढ़े तीन हजार रुपये। यानी कि हमें यहाँ पर यही गार्डन उतना ही बड़ा साफ कराने के लिए कितने रुपए की आवश्यकता है, साढ़े तीन हजार रुपए की। लेकिन इंडिया में सिर्फ दो सौ रुपए की, मतलब हमें यहाँ पर कितना तैंतीस सौ रुपये, तैंतीस सौ रुपये ज़्यादा पे करना पड़ रहा है ना। तो क्या हुआ, यहाँ पर लागत बढ़ गई ना। जब लागत बढ़ जाती है किसी चीज़ में तो क्या होता है, उसका प्राइस तो ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। ओके, तो आप लोग समझ गए कि स्टैगफ्लेशन कहाँ उत्पन्न होता है। अधिकांश समानता ये आपको कहाँ देखने को मिलेगा, विकसित देशों में देखने को मिलेगा। और इसमें क्या होता है, मांग उत्पन्न नहीं होती है, मांग उत्पन्न नहीं होगी तो इकोनॉमिक ग्रोथ, जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो आपको देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन प्राइस यहाँ पर बढ़ता रहेगा। तो प्राइस बढ़ेगा, प्राइस बढ़ता है तो हम इसी को क्या कहते हैं, इन्फ्लेशन बोलते हैं। ओके, अब देखिए मैं इसको क्लियर करके आपको अच्छे से समझाता हूँ। तो इसमें क्या होता है, इसमें दो चीज़ें होती है, इसमें इकोनॉमिक ग्रोथ होती है वो दर्ज नहीं होती है, इकोनॉमिक ग्रोथ आपको देखने को नहीं मिलेगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर पॉइंट है, इसको आपको याद रख लेना है। और दूसरा पॉइंट क्या है, यहाँ पर याद रखना है, इकोनॉमिक ग्रोथ दर्ज नहीं होती है और इन्फ्लेशन यहाँ पर इस अर्थव्यवस्था में आपको देखने को मिलेगा, यानी कि इन्फ्लेशन रहता है। ओके, यानी कि इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं होगी और इन्फ्लेशन रहेगा। अब देखिए इसी को आपको एक अर्थशास्त्री हैं, देखिए मैं इसको क्लियर करके दिखाता हूँ आपको, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ये फिलिप्स कर्व है, फिलिप्स कर्व है, ये बेरोजगारी और मुद्रास्फीति है, इसके आपस में जो रिलेशन है उसको दर्शाता है। ओके, जैसे इन्होंने बताया था, जो फिलिप्स हैं ये ब्रिटेन के अर्थशास्त्री हैं जिनका पूरा नाम है अल्वन फिलिप्स। ओके, इन्होंने एक कर्व दिया था, मतलब एक डायग्राम, मतलब फ्लो चार्ट इस तरह से बनाया था, इसी को नाम दिया गया है फिलिप कर्व। देखिए इन्होंने कहा था जैसे जैसे इन्फ्लेशन बढ़ता है, जैसे इन्होंने इस, इस तरह से बनाया, जैसे मानते हैं कि इन्फ्लेशन ऐसे बढ़ रहा है, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है तो क्या हो रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं अनएम्प्लॉयमेंट है, बेरोजगारी कम हो रही है, बेरोजगारी कम हो रही है। लेकिन इन्होंने कहा जैसे जैसे इन्फ्लेशन नीचे आएगा तो क्या होगा, बेरोजगारी बढ़ेगी। ओके, जिस तरह से आप यहाँ पर कर्व बना करके मैं दिखाता हूँ, इधर मान लेते हैं इन्फ्लेशन है और इधर टाइम है, सॉरी इधर टाइम नहीं, इधर अनएम्प्लॉयमेंट है। तो जैसे इधर जाएंगे तो इन्फ्लेशन बढ़ रहा है और इधर जा रहे हैं तो अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है। तो देखिए हम पहले यहाँ से स्टार्ट किए और इन्फ्लेशन को बढ़ा रहे हैं, इन्फ्लेशन को बढ़ा रहे हैं तो क्या देख रहे हैं, यहाँ पर इन्फ्लेशन क्या है, सबसे ज़्यादा है ना, और यही बिंदु यहाँ पर कहाँ, यहाँ पर आ रहा है, और ये क्या है, ये बेरोजगारी यहाँ पर सबसे कम है। ओके, लेकिन यही हम डायग्राम उल्टा बनाए, इधर से लेकर इधर आएंगे तो इस तरह का हमें डायग्राम देखने को मिलेगा। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर इन्फ्लेशन है वो कम है, इन्फ्लेशन कम है और बेरोजगारी है यहाँ पर देखिए ज़्यादा है। आप चार्ट के बारे में नहीं जानते तो मैं बाद में कभी सिखा दूंगा, जिससे आप इसको बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। लेकिन जो स्टैगफ्लेशन होता है, स्टैगफ्लेशन में एक कर्व काम नहीं करता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे जो स्टैगफ्लेशन है इसमें हमने क्या देखा था, इकोनॉमिक ग्रोथ है, इकोनॉमिक ग्रोथ है ये दर्ज नहीं होती है और इन्फ्लेशन फिर भी बना रहता है, यानी कि यहाँ पर इन्फ्लेशन भी बढ़ता है और बेरोजगारी भी बनी रहती है। ओके, तो इसीलिए फिलिप कर्व है इसमें काम नहीं करता है, मतलब इसमें जो बेरोजगारी है ये भी बढ़ती रहेगी और इन्फ्लेशन भी साथ में बढ़ेगा, और इसी अवस्था को हम क्या बोलेंगे, स्टैगफ्लेशन। इस तरह से वो पूछ सकता है पेपर में कि स्टैगफ्लेशन की अवस्था फिलिप कर्व के अनुसार होती है, तो नहीं, वो फिलिप कर्व के अनुसार कार्य नहीं करती है, क्योंकि इसमें क्या होता है, फिलिप कर्व में क्या होता है, बेरोजगारी की दर बढ़ेगी तो इन्फ्लेशन नीचे आता है। ओके, और लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है, इसमें बेरोजगारी भी बढ़ती है और इन्फ्लेशन भी बढ़ता है। और अगर इस तरह से पूछा जाए कि फिलिप कर्व किसके संबंध को दर्शाता है, तो आपको बताना है कि फिलिप कर्व है वो बेरोजगारी और मुद्रास्फीति के आपसी संबंध को दर्शाने के लिए फिलिप कर्व का यूज किया जाता है। ओके, जो फिलिप्स हैं उन्होंने बेरोजगारी और इन्फ्लेशन के जो आपस में रिलेशन है उसको दर्शाया है। तो इस तरह से आप लोग देख सकते हैं और इनको अच्छे से एक बार अंडरस्टैंड करिए। अब मैं आपको समराइज कर देता हूँ अच्छे से। देखिए हम लोगों ने देखा था डी इन्फ्लेशन क्या था, वो इन्फ्लेशन का उल्टा था, इन्फ्लेशन का उल्टा था, अपोजिट कर देंगे तो वो क्या बन जाएगा, डिफ्लेशन बन जाएगा। और डिसइन्फ्लेशन क्या है, ये इन्फ्लेशन ही है, ये क्या है, इन्फ्लेशन ही है, लेकिन इसमें जो इन्फ्लेशन का रेट होता है, जो रेट होता है उसमें कमी आती है लगातार, तो हम इस अवस्था को क्या बोल देते हैं, डिसइन्फ्लेशन। और रिफ्लेशन क्या है कि पुनः पुनः इन्फ्लेशन, पुनः इन्फ्लेशन जब आ जाता है तो इसी को हम क्या बोल देते हैं, रिफ्लेशन। जैसे मुद्रा संकुचन के बाद फिर से इन्फ्लेशन की अवस्था उत्पन्न होना ही रिफ्लेशन कहलाता है। और स्टैगफ्लेशन क्या है, इसमें इन्फ्लेशन तो बढ़ता है लेकिन इकोनॉमिक ग्रोथ होती है। मैं पता नहीं पहले जी क्यों लिख दे रहा हूँ, आज मुझे क्या हो गया है, पहले ई लिखना चाहिए फिर जी लिखना चाहिए तभी इकोनॉमिक ग्रोथ होता है, इसीलिए मैं बार बार कंफ्यूज हो जा रहा हूँ। देखिए इकोनॉमिक ग्रोथ यहाँ पर दर्ज नहीं होती है, ओके। फिर यहाँ पर क्या होता है, केवल इन्फ्लेशन ही उत्पन्न होता है। चलिए इसके साथ में हम और सारी चीज़ें देख लेते हैं। देखिए सॉरी ये आगे चला गया। देखिए हम लोग यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट टॉपिक बचे हैं, ये भी देख लेते हैं, बहुत ही छोटे हैं। इसके बाद हम लोग नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, इसीलिए मैं आज इसको बताने जा रहा हूँ। इन्फ्लेशन टैक्स क्या है, देखिए इसमें जुड़ा हुआ है इन्फ्लेशन टैक्स। एक इन्फ्लेशन वर्ड है, दूसरा टैक्स वर्ड है। तो टैक्स तो आप लोग जानते हैं कि टैक्स किससे वसूला जाता है, हम लोगों से वसूला जाता है। कौन वसूलती है, गवर्नमेंट वसूलती है, ओके। और इन्फ्लेशन का मतलब तो आप जानते हैं मुद्रास्फीति। तो एक ऐसा टैक्स है कि मुद्रास्फीति वसूला जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये इन्फ्लेशन टैक्स एक केवल शब्द है। क्या है, एक शब्द है, ये हमसे लिया नहीं जाता। जो गवर्नमेंट है, इस बात को आपको विशेष ध्यान रखना है, गवर्नमेंट है ये हमसे नहीं लेती है, ओके। तो आखिर इस वर्ड का यूज किया क्यों किया जाता है, गवर्नमेंट इस शब्द को क्यों लेके आई है, वो इसलिए लेके आई है जिससे इन्फ्लेशन है, इन्फ्लेशन है इसका जो इम्पैक्ट होता है, इम्पैक्ट होता है वो उपभोक्ता पर कितना पड़ रहा है वो देखती है। जैसे इन्फ्लेशन अगर 10% की दर से बढ़ रहा है और इससे उपभोक्ता पर कितना प्रभाव पड़ रहा है, कितना प्रभाव पड़ रहा है वो सिर्फ देखने के लिए इसको जारी करती है, ओके। लेकिन ये हमसे वसूला नहीं जाता है। तो इस तरह से पूछा जाता है कि इन्फ्लेशन टैक्स जो हमारी बचत है उस पर प्रभाव डालता है, तो नहीं, इन्फ्लेशन टैक्स हमारी जो बचत है उस पर प्रभाव नहीं डालता है। इस तरह से पूछा जा सकता है इन्फ्लेशन टैक्स है वो गवर्नमेंट हमसे वसूलती है, तो नहीं, वो हमसे नहीं वसूलती। इन्फ्लेशन टैक्स को वो इसलिए निकालती है जिससे पता कर सके इन्फ्लेशन का प्रभाव हम लोगों पर कितना पड़ रहा है, यानी कि उपभोक्ता पर इन्फ्लेशन का कितना प्रभाव पड़ रहा है, इसीलिए वो इसको इन्फ्लेशन टैक्स को जारी करती है। तो इन्फ्लेशन टैक्स को जारी करने का पर्पस सिर्फ एक ही है। और देखिए कोर इन्फ्लेशन क्या है, कोर इन्फ्लेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट शब्द है और आपको ये अक्सर देखने को मिलता हुआ कोर इन्फ्लेशन। इसमें दो वर्ड है, एक कोर मतलब कोर का मतलब होता है केंद्र भी होता है, ओके, यानी कि केंद्र। जो कोर इन्फ्लेशन क्या है, हम लोगों ने देखा था, हम लोगों ने जैसे एक बास्केट ली थी, हमने उसमें एक एग्जाम्पल लिया था, इसमें 100 गुड्स एवं सर्विसेज हैं, ओके, 100 वस्तुएं हैं। अब इन 100 वस्तुओं में हमने देखा था कुछ ऐसी वस्तुएं होती हैं, मानते हैं इसमें से 20 ऐसी वस्तुएं हैं, ऐसे गुड्स हैं जिनका प्राइस बहुत तेजी से बढ़ गया, जिनका प्राइस बहुत तेजी से बढ़ गया, और इसमें बची हुई 80 गुड्स हैं जिनका प्राइस नॉर्मली बढ़े हैं, जो इनमें है वो नॉर्मल वृद्धि हुई है। तो हम क्या करेंगे, जो ये 20 वस्तुएं जिनका प्राइस अचानक से बढ़ गया, इन्हें हम बाहर कर देते हैं। क्या कर देते हैं? बाहर कर देते हैं। और बची हुई जो 80 गुड्स है जिनका प्राइस नॉर्मली रूप से बढ़ा है, ओके, इन्हीं की हम गणना करते हैं। इनकी क्या करते हैं? गणना करते हैं। और इससे जो निकल के हमारे पास डेटा आता है इसी को बोलते हैं कोर इन्फ्लेशन। कोर इन्फ्लेशन यानी कि मेन इन्फ्लेशन कितना है, कोर का मतलब मेन इन्फ्लेशन कितना है, वही जानने के लिए। क्योंकि कभी कभार ऐसा होता है कुछ वस्तुएं ऐसी होती हैं जिनकी कभी कभार कमी हो जाती है और वो क्या, उनका प्राइस बहुत तेजी से बढ़ जाता है, बल्कि और सारी वस्तुएं हैं उनका प्राइस इतनी तेजी से नहीं बढ़ता है, जो सामान्यतः हल्के हल्के बढ़ती हैं, जिससे हम रियल इन्फ्लेशन निकाल सकें। तो रियल इन्फ्लेशन ही क्या है, कोर इन्फ्लेशन है। जैसे आपने देखा होगा कुछ ऐसी वस्तु होती हैं, कभी कभार गोल्ड, अभी आपने देखा है गोल्ड का प्राइस दुगना हो गया, पहले लगभग में वो अट्ठाईस चौबीस हजार के पास में था, लेकिन अब साठ हजार के पास पहुंच गया, तो इसका प्राइस दो गुना हो गया, यानी कि टू एक्स हो गया। तो इसको हम बाहर कर देंगे क्योंकि और भी वस्तुओं पर भी नकारात्मक प्रभाव डालेगा ना, इसीलिए इसको हम बाहर कर देंगे। और जो वस्तुएं जिनका प्राइस आराम से बढ़ रहा है, मतलब जो नॉर्मली रूप से पहले से जिनका प्राइस बढ़ रहा है, उनकी गणना करेंगे और उससे जो हमें डाटा प्राप्त होगा उसी को हम क्या कहेंगे, कोर इन्फ्लेशन कहेंगे। तो कोर इन्फ्लेशन आप समझ गए और इन्फ्लेशन टैक्स भी समझ गए। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे मॉनेटरी पॉलिसी, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इस वीडियो को देखने के बाद कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं और कमेंट करके बता सकते हैं। ओके, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और, और अपने दोस्तों को शेयर करें।